हेलो गाइज, आज एक बार फिर से आपका Best knowledge point में स्वागत है। और आज हम वैद्युत द्विध्रुव के कारण किसी भी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है और उसकी दिशा क्या होती है, इसी का अध्ययन करेंगे। इस सूत्र का मान कैसे आया, इसको कैसे प्रूव किया जा सकता है, इस चीज़ को हम देखेंगे। पिछले वीडियोज में हमने इलेक्ट्रिक Dipole के कारण उसके अक्षीय स्थिति और निरक्षीय स्थिति, एक्सियल पोजीशन और इक्वेटोरियल पोजीशन में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या होता है और उसकी दिशा क्या होती है, इन सभी चीज़ों का अध्ययन किया था। आज हम देखेंगे कि वैद्युत द्विध्रुव के कारण किसी भी पॉइंट पे, किसी भी पोजीशन पे वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसे निकाली जा सकती है। इस सूत्र से अक्षीय स्थिति और निरक्षीय स्थिति दोनों का फार्मूला आप चंद सेकेंडों में ही निकाल सकते हैं। दोस्तों, किसी भी पोजीशन की यदि बात किया जाए, मान लीजिए ये एक इलेक्ट्रिक Dipole है, ये एक पेन है जो मान लीजिए एक इलेक्ट्रिक Dipole की तरह कार्य कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए माइनस क्यू है और यहाँ पर प्लस क्यू है। तो जब इस स्थिति में ये इसका जो अक्ष हो गया इलेक्ट्रिक Dipole का, ये जो, ठीक है, यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस और ये अक्ष हो गया। इस अक्ष के समांतर इधर जब आएंगे आप सीधे में तो ये अक्षीय स्थिति कहलाएगा और इसके लंबवत जो इस अक्ष के मिड पॉइंट से जाने वाली रेखा है उसके लंबवत इस स्थिति पे जब आएंगे इस तरह, जैसे यदि हम एक दूसरी पेन ले लें तो ये लंबवत स्थिति, ये निरक्षीय स्थिति कहलाएगा। और किसी भी पोजीशन पे, किसी भी पोजीशन पे इस, इस इलेक्ट्रिक Dipole के कारण 360 अंश किसी भी दिशा में आप घुमाकर यदि निकालना चाहें तो उसका मान कितना होगा, इसको आप निकाल सकते हैं किसी भी दिशा से। जैसे ये मान लीजिए ये ए बी एक इलेक्ट्रिक Dipole है, ठीक है, और ये ए बी इलेक्ट्रिक Dipole है जो दो आवेशों माइनस क्यू और प्लस क्यू आवेश से मिलकर बना है, ठीक है, और जिनके बीच की दूरी जो है टू एल है, A B equal to two L, A B equal to two L, द्विध्रुव आघूर्ण के आवेशों के बीच की दूरी टू एल है, तो और तो इसका द्विध्रुव आघूर्ण कितना होगा, P P equal to Q into two L. और इसकी दिशा क्या होगी दोस्तों, द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा माइनस आवेश से प्लस आवेश की ओर होती है, तो इसकी दिशा बी टू ए की तरफ होगी। अब हमें एक ऐसे पॉइंट पे ज्ञात करना है इलेक्ट्रिक फील्ड जो ना ही अक्षीय स्थिति में है और ना ही निरक्षीय स्थिति में है। ये एक पॉइंट पी है जो इलेक्ट्रिक Dipole के इस मिड पॉइंट ओ से, ये ओ है, इस मिड पॉइंट ओ से जो P बिंदु है वो आर दूरी पर स्थित है और ये जो P है इलेक्ट्रिक Dipole के अक्ष से थीटा कोण बना रहा है, ठीक है। तो जब थीटा कोण बना रहा है तो इसका जो इलेक्ट्रिक Dipole द्विध्रुव आघूर्ण का घटक दो लंबवत घटकों में हम इसको वियोजित कर सकते हैं। तो एक घटक होगा P cos theta और P cos theta के लंबवत घटक होगा P sin theta, ठीक है। अर्थात यह हम इस इलेक्ट्रिक Dipole को दो इलेक्ट्रिक Dipole की कल्पना कर सकते हैं जिसका resultant electric dipole A B है, ठीक है। दोस्तों किसी भी राशि है उसको आप दो लंबवत घटकों में वियोजित कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये ये वाई अक्ष है, ये एक्स अक्ष है और इस दिशा में कोई वेग है और ये थीटा कोण है, तो एक्स दिशा में जो घटक होगा v cos theta और इस क्षैतिज घटक के लंबवत घटक या ऊर्ध्वाधर घटक वेग का v sin theta होता है, ठीक है। एक v cos theta और एक v sin theta. उसी प्रकार इसका जो मेन इलेक्ट्रिक Dipole है, ये जो इलेक्ट्रिक Dipole है ए बी का P, तो इसके ये घटक P cos theta और ये घटक P sin theta, ठीक है। अब दोनों के कारण इस पॉइंट P पे ELECTRIC FIELD कितना आ रहा है, उन दोनों का रिजल्टेंट कितना आ रहा है, इस चीज़ से हम किसी भी पॉइंट पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालेंगे, ठीक है। तो एक, एक electric dipole A one B one हो गया, ठीक है, और ए वन प्लस की तरह कार्य करेगा, बी वन माइनस की तरह, जिसकी दिशा माइनस टू प्लस की ओर होती है, तो इसकी दिशा ई वन की दिशा ओ पी डायरेक्शन में होगी। इसका मान कितना है पी कास थीटा। इस इलेक् ए वन बी वन के कारण elect-, electric dipole A one B one के कारण पॉइंट पी पे वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी दोस्तों, E one equal to one upon four pi epsilon zero K और इसका मान पी कास थीटा है तो two P cos theta upon R cube. इस इलेक्ट्रिक Dipole के ए वन बी वन के ये अच्छी स्थिति में है, इसलिए two P cos theta upon R cube. और ये ए वन बी वन है, ए वन बी वन के कारण और ए टू बी टू के कारण कितना होगा, दोस्तों आप देख रहे हैं कि ए टू बी टू के A two B two dipole के पॉइंट पी जो है उसके निरक्षीय स्थिति में है, इक्वेटोरियल पोजीशन में है, तो उसके कारण electric field E two equal to one upon four pi epsilon zero K P sine theta upon R cube. P sine theta A two B two, A two B two का इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट है। ठीक है, अब दो देखिए ये ई वन दिशा में है, ये देखिए ओ पी, ओ पी डायरेक्शन में है और इसकी दिशा क्या है, ये ए टू से बी टू की दिशा में है, क्योंकि निरक्षीय स्थिति में इलेक्ट्रिक डाइपोल के कारण द्विध्रुव वैद्युत क्षेत्र की दिशा प्लस आवेश से माइनस आवेश की ओर होता है, तो ये ए टू बी टू दिशा में है। अब दोनों का रिजल्टेंट कैसे निकालते हैं, देखो दोस्तों सदिश योग से दोनों का रिजल्टेंट निकाल सकते हैं। तो ई इज इक्वल टू ये resultant electric field is equal to root E one का whole square plus E two का होल स्क्वायर। ठीक है, अब इसको दोनों को रख के सॉल्व करेंगे तो इस दोनों का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो एक कॉमन निकल जाएगा, तो one upon four pi epsilon zero K root. तो दोस्तों दोनों का वर्ग कर कर one upon four pi epsilon zero K into P upon R cube बाहर निकल गया और इसका होल स्क्वायर पी कास थीटा का whole square two two cos theta का whole square four cos square theta plus sine theta का whole square sine square theta. ठीक है, अब one upon four pi epsilon zero K into P upon R cube root cos square theta को आप one minus sine square theta लिख सकते हैं, तो four minus four sine square theta होगा। ठीक है, प्लस साइन स्क्वायर थीटा, इसको कास स्क्वायर थीटा को आप क्या लिख सकते हैं, one minus sine square theta. रोको, तो साइन स्क्वायर थीटा को one minus cos square theta लिख सकते हैं, तो one four cos square theta minus cos square theta one plus three cos square theta. E equal to one upon four pi epsilon zero K P upon R cube root one plus three cos square theta. ये रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया। दोस्तों इलेक्ट्रिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है, सदिश राशि है, तो इसकी दिशा किधर होगी, दिशा दिशा के लिए हम इधर से देखते हैं। देखिए ई वन की दिशा इस डायरेक्शन में है, ई टू की दिशा इस डायरेक्शन में है, ई वन ई टू दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, जिसका एक रिजल्टेंट ई इस दिशा में कार्य कर रहा है। तो इसकी दिशा के लिए इसको आप सदिश योग से, सदिश नियम से दिशा ज्ञात कर सकते हैं। तो टेन फाई इक्वल टू क्या होगा, टेन फाई इक्वल टू होगा E two upon E one, ठीक है। E two upon E one, E two देखिए लंब है और ई टू ई वन आधार है, तो E two upon E one, E two और अपान ई वन दोनों का भाग देंगे तो आएगा क्या, P sine theta, P sine theta upon R cube upon में two P cos theta upon R cube, ठीक है। अब P sine theta upon R cube भागा two P cos theta upon R cube उलट जाएगा तो क्या हो जाएगा, टेन थीटा अपान टू। तो फाई इक्वल टू हो जाएगा, phi equal to tan inverse tan theta upon two, ठीक है। इसकी दिशा क्या हो गई, phi equal to tan inverse tan, tan inverse tan theta upon two. ये थीटा जो है कहाँ से कोण है, तो अक्ष से बना कोण है, ठीक है। जो Electric Dipole ए बी है इसके अक्ष से बना कोण है, जिस बिंदु पर, जिस पॉइंट पर हमें Electric Field ज्ञात करना है। दोस्तों, तो दोस्तों आप किसी भी पॉइंट पे Electric Field electric dipole के कारण निकाल लिए। यदि इस स्थिति में, अच्छी स्थिति में यदि निकालना हो, देखिए ए बी क्या है, ए बी की अच्छी स्थिति में इधर होगा, इधर मतलब ये थीटा जो है जीरो हो जाएगा। थीटा जब जीरो होगा तो कास जीरो का मान एक होता है और एक का होल स्क्वायर एक, और तीन में एक का गुणा करेंगे तीन और एक चार, टू पी और चार का वर्गमूल निकालेंगे two P upon R cube. तो अच्छी स्थिति में two P upon R cube हो गया। और यदि निरक्षीय स्थिति में बात करें तो थीटा इक्वल टू नाइन्टी डिग्री होगा, तो कास नब्बे इक्वल टू जीरो हो जाएगा, तो वन का वन ही रह जाता है, one upon four five seven zero के पी अपान आर क्यूब। इस तरह से इस सूत्र से आप अच्छी और निरक्षीय स्थिति किसी भी दिशा में ज्ञात Electric Field और उसकी दिशा को ज्ञात कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि इस वीडियो से संबंधित आपको कोई भी डाउट हो तो उसे कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को लाइक कर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारा उत्साह बढ़ाएं। दोस्तों इस समय आप खूब पढ़िए, क्रिएटिव माइंड को अपनाइए, कुछ नया करिए, कुछ नया सीखिए। दोस्तों इसी तरह हमारे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स।